तो friends welcome back to my channel. और फ्रेंड आज के इस वीडियो सीरीज़ में मैं डिस्कस करने वाला हूँ आज के पेपर जो आपका Digital System का पेपर था। तो फ्रेंड पेपर देने के बाद आपको अंदाज़ा लग चुका होगा कि वाकई में पेपर बहुत ही टफ था। मैंने भी इस पेपर को अच्छी तरीके से देखा। कहीं ना कहीं ये पेपर आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके प्रीवियस एग्जामिनेशन से, हर एग्जामिनेशन से कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा ये टफ था, आप कह सकते हैं। यानी एक बैक RGPV ने लेवल ज़ीरो से लेवल हाई लेवल तक इसको पहुंचा दिया। जैसे कि डेटा स्ट्रक्चर का पेपर आपका आया था, उसके कंपेयर में लगा कि शायद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका पेपर एनालिसिस हो जाए, लेकिन इस बार ऐसा हुआ नहीं। RGPV ने एकदम से सारी चीज़ों को चेंज कर दिया, तो इसीलिए भरोसा रखने के काबिल नहीं है ये कहीं ना कहीं। तो आपको इस कंसेप्ट के लिए ध्यान में ये रखना है कि मैं डिस्कस कर दे रहा हूँ बारी बारी से ये क्वेश्चंस को, तो यहाँ पे आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, जैसे कि आपको एक्सप्रेशन दिख रहा होगा, क्लियर। लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना चाह रहे होंगे तो आपने अगर इसको थोड़ा बहुत सिंप्लीफाई कर दिया होगा तो थोड़ा बहुत सीखा, जैसे कि आपका बुलियन एक्सप्रेशन सॉल्व होता था उसके अकॉर्डिंग। तो ये सात नंबर का क्वेश्चन था। इस पेपर को देख सकते हैं, आपके सामने इंटरफेस मौजूद है, क्लियर। उसके बाद फ्रेंड आपका ये दूसरा क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन भी कहीं ना कहीं आपने इस क्वेश्चन को कहीं देखा ही नहीं होगा, इतना तो मैं कह सकता हूँ, आपने इस क्वेश्चन को कहीं नहीं देखा होगा। हाँ, अगर इसके बावजूद भी कुछ बच्चे होते हैं जो कहते हैं कि मैंने तो तीस पेज लिख दिया, बत्तीस पेज लिख दिया, पच्चीस पेज लिख दिया, तो उस सारी चीज़ों में आपको डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। अरे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ कंसेप्ट दो नंबर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे आप कहीं ना कहीं इन दोनों के लिए अगर आप के मैप का जो फिगर होता है, तो के मैप मैंने बताया था कि के मैप पे थोड़ा सा फोकस कर लीजिएगा, और चार से पाँच क्वेश्चन डायरेक्टली के मैप पे ही आधारित हैं, जिसमें आपका के मैप का फिगर तो बनना ही बनना है। तो इसमें आपको के मैप का फिगर बना देना था और उसके अकॉर्डिंग एफ थ्री के वैल्यू को और एफ फोर के वैल्यू को आपको फाइंड आउट करना था। ये आपका था कंसेप्ट। तो आपका ये था सेकंड क्वेश्चन, ओके। उसके बाद फ्रेंड आपका ये अगला क्वेश्चन था जिसमें आपको इस एक्सप्रेशन के लिए भी एक के मैप बनाना था। तो ओवरऑल अगर के मैप पे एग्जामिनर अगर दो दो नंबर भी दे रहा है, आपने अगर बनाया होगा तो थोड़ा बहुत अगर वो चाहे तो नंबर के अकॉर्डिंग पास कर सकता है, लेकिन अगर वो चाहे कि नहीं, अगर स्टूडेंट ने पूरा अगर क्वेश्चन सही बनाया है तभी मैं उसको नंबर दूंगा, तो उस कंसेप्ट में थोड़ा सा दिक्कत आपको हो सकता है। अब देखिए, आपने एट बाई वन मल्टीप्लेक्सर देखा होगा, लेकिन फोर बाई वन और टू बाई वन के मदद से एट बाई वन मल्टीप्लेक्सर किस तरह बनेगा, ये क्वेश्चन आपने नहीं देखा होगा, क्लियर। तो हो सकता है कुछ बच्चों ने एट बाई वन के अकॉर्डिंग ही डायरेक्ट बना दिया होगा, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये क्वेश्चन आपका आया था जो कि एक्सेस थ्री कोड और बी सी डी कोड था, जो कि सात नंबर का था ये क्वेश्चन। और शायद आपका एक और क्वेश्चन था जो कि आपने बनाया होगा, वो आपका था binary to decimal to binary में कन्वर्ट करना था उसको, वो क्वेश्चन शायद आपने बनाया होगा। जो ये क्वेश्चन आपका फिफ्थ नंबर, ये क्वेश्चन बनाने, बनाने को आपको आ गया होगा, आपका सही हो गया होगा। ये सात नंबर मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ। और ये क्वेश्चन तो आउट ऑफ मतलब समझ सकते हैं कि पूरे कंसेप्ट के बाहर ही था। तो कहीं ना कहीं RGPV ने लेवल को थोड़ा सा हाई किया है, थोड़ा नहीं बहुत हाई किया है। कहीं ना कहीं बच्चों को परेशानी कर, का सामना करना पड़ रहा होगा और इसके मद्देनज़र आपको कहीं ना कहीं पूरे सिलेबस को आप पढ़ेंगे तभी आप कुछ बेहतर कर सकते हैं, मेरे अकॉर्डिंग, मेरे अनुभव के अकॉर्डिंग। उसके बाद फ्रेंड आपका ये भी था, ये आपको सिंक्रोनस काउंटर बनाना था। तो ओवरऑल अगर आप पूरा डीप में जाके पढ़ेंगे, डीप नहीं आप थोड़ा एडवांस लेवल में जाके पढ़ेंगे तब आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। अगर आप चाहें कि जो आपका RGPV में आपका जो जो टॉपिक दिया हुआ है Digital System के अंदर सिंपल आप उस टॉपिक को कर लेते हैं तो भी आप उस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे, इन सारे क्वेश्चंस को। इसके लिए आपको थोड़ा सा एडवांस लेवल तक पहुँचना होगा, एडवांस लेवल तक जाना काफ़ी इसके लिए ज़रूरी है। Then उसके बाद आपका ये शॉर्ट नोट लिखने वाला था, रैम रोम ये सारी जो चीज़ें हैं, तो ये तो आपका बन जाना चाहिए जो शॉर्ट नोट वाला था, सात नंबर का ये, चौदह नंबर का ये सारी चीज़ें इसमें यह मैंने ये बताया था। जो आपका सैम्पलिंग थ्योरम था, A D D A converter, Sampson theorem, और ये आपका रोम है, पी एल ए है, डी आर एम है, फ्लैश रैम, इन सारी चीज़ों को मैंने डिस्कस किया हुआ था। तो यही आपका ओवरव्यू था। और अगर आप वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है आपको, बी वेरी हैप्पी, खुश रहना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.